दोस्तों मेरे इस चैनल के जो ज़्यादातर सब्सक्राइबर्स हैं वो यूज़ करते हैं canon का m50 या फिर canon का M50 Mark II camera. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे जो canon m50 है या फिर M50 Mark II camera है, इसके lens के रिलेटेड जो भी आपके डाउट्स है वो मैं आज आपको क्लियर करने वाला हूँ, क्योंकि काफ़ी सारे लोग मेरे को इस चैनल के अंदर यही कमेंट करते हैं कि कौन सा जो lens है वो यहाँ पे Canon M50 Mark II में लगता है, क्या हम यहाँ पे जो DSLR cameras के जो lens वगैरह होते हैं, क्या हम वो जो lenses है वो अपने इसमें camera में लगा सकते हैं, और कौन-कौन सा वो यहाँ पे lens type है जो यहाँ पे हम इस camera के अंदर लगा सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि क्या आप यहाँ पे DSLR के जो lenses हैं वो आप इस camera में लगा सकते हो या फिर नहीं लगा सकते हो। दोस्तों सिंपल सा आंसर है जी हाँ दोस्तों, आप इसमें DSLR वगैरह के lenses को लगा सकते हो, लेकिन आप सारे जो lenses है वो आप नहीं लगा सकते। बस दोस्तों कुछ ही टाइप्स के यहाँ पे जो lenses आते हैं वो आप इसमें लगा सकते हो। अब इसी वीडियो में आपको बताऊंगा कि कौन से वो जो lenses है वो आप इसमें लगा सकते हो। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि आखिर कौन सा जो lens है वो इस camera में लगता है। दोस्तों इस camera में लगता है ई एफ एम टाइप वाला lens. ठीक है, आप दोस्तों अपना camera को उठाओ और उसका lens का जो कैप है उसको ओपन करो। उसके बाद दोस्तों उसके lens के ऊपर ही आपको देखने को मिल जाएगा ई एफ एम। ठीक है, यानी कि जाहिर सी बात है दोस्तों यहाँ पे जो ई एफ एम वाली टाइप वाली यहाँ पे जो lenses है वो इस camera में लग जाता है। ठीक है, डायरेक्टली लग जाता है, आपको कोई भी lens adapter की ज़रूरत नहीं है। अगर आप कोई यहाँ पे नया lens परचेज़ करने वाले हो, अगर आप चाहते हो कि आप बिना lens adapter के इस कैमरे में लगा पाओ, दोस्तों आपको परचेज़ करना होगा ई एफ एम टाइप वाला lens. ठीक है, अब चलिए दोस्तों यहाँ पे हम ये जान लेते हैं कि कौन सा वो DSLR वाला lens है जो आप इसमें लगा सकते हो। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैंने नोट डाउन करके रखा है ई एफ एस टाइप वाले यहाँ पे आपको lenses देखने को मिलते हैं। ठीक है, यहाँ पे जैसे इस हमारे इस lens के ऊपर लिखा है ई एफ एम, वैसे ही आपको एक और मॉडल देखने को मिल जाता है ई एफ एस। ठीक है दोस्तों, ये भी जो lens है इसको आप लगा सकते हो अपने camera के अंदर, लेकिन दोस्तों आपको एक lens adapter की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, और दोस्तों यहाँ पे एक और lens type है वो भी आप लगा सकते हो। आप चाहो तो दोस्तों यहाँ पे चेक कर सकते हो, सिर्फ अगर वहाँ पे ई एफ भी लिखा है ना तो भी आप उस lens को आप इस camera के अंदर लगा सकते हो, आपको कोई भी lens adapter की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चाहे दोस्तों आपके lens के ऊपर ई एफ एम लिखा हो, चाहे ई एफ एस लिखा हो, चाहे सिर्फ ई एफ लिखा हो। ठीक है दोस्तों, ये तीनों टाइप के जो lenses है वो आप इस camera में काफ़ी ज़्यादा आसानी से लगा सकते हो। अगर आप एक lens adapter को परचेज करोगे तो दोस्तों काफ़ी सारे यहाँ पे जो ऑप्शन है वो आपके सामने खुल जाएंगे। ठीक है, मोस्टली दोस्तों ये जो ई एफ वाले lenses होते हैं ये हमारे DSLR जो कि है Canon two hundred D, two hundred D Mark two उसमें लगता है, लेकिन आप इसमें लगा सकते हो। अगर आप एक यहाँ पे lens adapter को परचेस कर लेते हो, ज़्यादा महंगा नहीं आता है दोस्तों, विल्टॉक्स का यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, चार पाँच हज़ार का आपको एक lens adapter देखने को मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों सारे जो lenses है वो आप इस camera के अंदर लगा सकते हो। ठीक है, अब दोस्तों यही जो lenses है वो ही वो दोस्तों आप आर सीरीज़ वाले camera के अंदर भी लगा सकते हो। काफ़ी सारे लोगों का ये भी सवाल था कि क्या हम आगे आने वाले फ्यूचर lenses में यहाँ पे हम मतलब फ्यूचर कैमरास में क्या हम लगा पाएंगे। दोस्तों अगर आप खरीदते हो ई एफ वाला lens दोस्तों उसको आप ई ओ एस आर नाम का एक lens adapter आता है, अगर आप उसको अपने आर फिफ्टी या फिर आर सीरीज़ के जो भी कैमरास आते हैं उसमें अगर आप लगाते हो, उसके बाद दोस्तों आप ई एफ के जो lenses है वो आप आर सीरीज़ वाले camera में भी लगा पाओगे, ठीक है। दोस्तों यही थे दोस्तों कुछ क्वेश्चंस, और यहाँ पे मैं आपको काफ़ी सारे जो lens के जो यहाँ पे लिंक्स है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आप इतना लंबा वीडियो नहीं देखना चाहते, काफ़ी ज़्यादा छोटा वीडियो देखना चाहते हो वो भी सेम फॉर्मेट में, तो दोस्तों आप मेरे को Instagram पे फॉलो कर सकते हो। लेकिन अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो हर एक camera के बारे में और कैमरास में क्या क्या चीज़ें, एक्सेसरीज वगैरह, दोस्तों आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।